ओके अलो प्रेंट कैसे हूँ आप सब मैं हूँ विशी और आप देख रहें बॉन्टू इन्वेश यूट्यूब चैनल आज का जो अमारा टोपिक हो वह है बेस्ट टाइम टू ट्रेड इन इंट्राडे मतलब इंट्राडे के लिए सबसे बेस्ट टाइम कौन सा है तो से पहले मिलाए मैं वीडियो स्टार्ट होने से पहले ही बता देता हूँ कि अगर आप कोई टाइम यूज़ करो आपको प्र tow टेबल लग नग रहे है आपको शही लग रहा है आप जो स्ट्रेटेजी या प्राइइम यूज़ करें उसमों वह Fuß लग रहा फाले ट्रेड़ तो दोनों में आपको देखना पड़ेगा कोन सा क्या सही रखता है अगर बियूग उसमें फ läuft कर दो तरक ट्रेडर होते एक होते ट्रेडर एक होते सकाल पर अगर ट्रेडिंग यूज करते हो तो इसमें आपको चार्ट पेटर्न वगेरा यूज करोगे तो आपको चार्ट पेटर्न लेना है पास से लेके 15 मीट तक मतला 5 से लेके 15 मतला 5 10 15 तीनों यूज कर सकते हो अगर केंडल स्टिक यूज करे तो आप 1 गंटे का केंडल स्टिक यूज कर सकते हो बाद में आता है scalper, अगर scalper कोई chart pattern यूज़ करता है तो उसको 5 meet पे रखना चाहिए, अगर candlestick यूज़ करता है तो 1 से लेके 15 meet तक कोई भी candlestick यूज़ कर सकता है, उसको देखना पड़ेगा को उसको कौन सी candlestick अच्छी लग रही है, बाद में दूसरे टाइप के trader आते ह तो उसको 5 meet का chart रखना चाहिए, और अगर वो leading indicator यूज़ करता है तो उसको 15 meet का chart रखना चाहिए, बाद में आते है scalper, अगर कोई scalper है, अगर वो lagging indicator यूज़ कर रहा है, तो उसको 1 से लेके 3 minute तक का chart यूज़ करना चाहिए, अगर वो क्या leading indicator यूज़ करता है, तो उसको पांच मिट का गर आप यूज करना चाहिए, तो आपको कोई टाइम फ्रेंग को देखने के लिए, मैंने पहले ही बता दिया, यह वीडियो उन लोगों के लिए जो पन्प्यूजट है, अगर आप कोई स्ट्रेटेजी पे वर्क करें और उस पे टाइम फ्रेंग सेट है आपक और वो अच्छा प्रोफिट कमा के दे रहा है, तो आपको कोई टाइम फ्रेंग या कोई स्ट्रेटेजी चेंज करने की जरूरत नहीं है, यह उन लोगों के लिए वीडियो है, जो क्या है कि कौन सा टाइम फ्रेंग यूज करें, तो प्लेज यारो अगर आपको इस टाइम सब्सक्राइब कर देना, और यह मैंने स्टार्ट किया है कि पहले टाइम फ्रेंग बाद में इंडिकेटर, प्राइज एक्षन, तो एक सीरीज चलेगी, तो अगर आपको सब कुछ जानना है, इंट्राडे के बारे में या स्विंग टेडिंग के बारे में, तो प्लीज जा